योगी कैबिनेट का बड़ा फैसला, सरकारी स्कूलों में बच्चों को यूनिफॉर्म के लिए मिलेगा एक हजार एक सौ रुपये। प्राइमरी स्कूलों के बच्चों को अभिभावकों को योगी सरकार देगी ग्यारह सौ रुपये। अब यह धनराशि सीधे बैंक खातों में भेजे जाने पर भ्रष्टाचार पर अंकुश तो लगेगा ही, अभिभावक अपनी संतुष्टि के अनुसार सभी चीजें खरीद सकेंगे। बच्चों को समय से यह सुविधाएं मिलने से उनकी उपस्थिति व सीखने सिखाने के वातावरण में भी सुधार होगा। आगामी विधानसभा चुनाव 2022 से पहले योगी सरकार ने सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के हित में एक बड़ा फैसला लिया है। शुक्रवार को योगी कैबिनेट ने उत्तर प्रदेश के परिषदीय और अशासकीय सहायता प्राप्त प्राथमिक व उच्च प्राथमिक विद्यालयों में पढ़ने वाले कक्षा एक से आठ तक के एक करोड़ साठ लाख से अधिक बच्चों को यूनिफॉर्म, स्वेटर, जूता, मोजा और स्कूल बैग देने के बजाय सरकार अब इन वस्तुओं को खरीदने के लिए बच्चों के अभिभावकों के बैंक खातों में धनराशि भेजेगी। यह बच्चे के लिए अभिभावक के बैंक खाते में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर यानी कि डीबीटी के तहत ग्यारह सौ रुपये भेजे जाएंगे। इस तरह अभिभावकों के खाते में लगभग 1800 करोड़ रुपए की रकम भेजी जाएगी। योगी कैबिनेट ने बेसिक शिक्षा विभाग के इस प्रस्ताव पर मुहर भी लगा दी है। यहाँ आपको बता दें कि बच्चों को दो जोड़ी यूनिफॉर्म मुहैया कराने के लिए प्रति जोड़ी तीन सौ रुपये की दर से छह सौ रुपये, एक स्वेटर के लिए दो सौ रुपये, एक जोड़ी जूता व दो जोड़ी मोजे के लिए एक सौ पच्चीस रुपये और एक स्कूल बैग के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये दिए जाएंगे। अभी तक बच्चों को प्रत्येक सत्र में यह चीजें विभाग की ओर से मुफ्त में उपलब्ध कराई जाती थी। इसके लिए अलग-अलग प्रक्रिया अपनाई जाती थी। इसमें भ्रष्टाचार के अलावा इन सामानों की गुणवत्ता को लेकर शिकायतें मिलती रहती थी। अब यह धनराशि सीधे बैंक खातों में भेजे जाने से भ्रष्टाचार पर अंकुश तो लगेगा ही, इसी के साथ ही अभिभावक अपनी संतुष्टि के अनुसार ये सभी चीजें खरीद सकेंगे। बच्चों को समय से यह सुविधाएं मिलने से उनकी उपस्थिति व सीखने सिखाने के वातावरण में भी सुधार होगा।